हलो स्टुडेंट्स कैसे हैं आप सब लोग मैं चंदर प्रकाश स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का एद्विद एज्जूकेशन पर आज के जो इन्फॉर्मेशन है मैं देने आया हूं जो आप लोगों को वो है यूपी आर्विनल और आरेसम एसेस्वी वाले स्टुडेंट्स के लिए जेवी यूएनल का एड्विट कार्ड रिलीज हो गया है कुछ दिनों में आरेसम एसेस्वी का भी हो जाएगा और 14 तारिक का तो यूपी आर्विनल का पेपर ही है 19 तारिक का आरेसम एसेस्वी का है तो काफी बच्चों के मैसेज मेरे पास आ रहे थे यूपी आर्विनल का पेपर सॉल्व हो चुका है और मौक टेस्ट चल रहा है मौक टेस्ट में यूपी आर्विनल और आरासम एसेस्वी के बच्चे दोनों बहुत इंजॉय कर रहे हैं और काफी हेल्पुल होने वाला है क्योंकि इस सेशन में आपके सारे subject include किये जाते हैं तेकनिकल के साथ में कुछ questions current affairs के भी आप लोगों के लिए लेके आये जाते हैं जिसमें आपकी overall knowledge develop होती है केवल एक subject की नहीं या केवल टेकनिकल की नहीं तो आपका यह जो सेशन मैं आपको बता रहा हूं यह वर्दान सावित होंगे सुबह साथ बजे के जो सेशन है मौक टेस्ट आप लोग देख रहे हैं पीछे मौक टेस्ट आपका साथ बजे सुबह होता है फिर कुछ बच्चों के मेरे पास लगातार मेसेज आ रहे थे कि सर यूपी आर्व नेल कहा तो पेपर सॉल्व करा दिया आपने हम राजस्थान वालों के लिए कुछ नहीं है क्या RSM SSB का पेपर भी सॉल्व होने वाला है आप लोगों का याद रखिए तो दो पेपर हैं RSM SSB के एक डिगरी का जेई का पेपर एक डिप्लोमा का जेई का पे अधवार में और पोस्टर लगवा दो बजार में की RSM SSB का पेपर सॉलीशन हो रहा है सब को मौझूद रहना है अब बात आती है सर कब होने वाले हैं यह सलीशन तो सेशन आपका कमेंड सेशन आप कमेंड बॉक्स में देखेंगे तो सेशन आपका शेडूल हो चुका है ज जो सबजेक्ट आपका सर खाते हैं जो सबजेक्ट आपको परिशान करते हैं उनके भी सेशन शाम-चे बजे लगातार चल रहे हैं माइक्रोप्रोसेसर, माइक्रोकंट्रोलर कर लेने वाला हूँ ठीक है एनरजी कंश्डर्वेशन ले चुका हूं इनवार्मेंट ले चुक दूँगा पेपर सॉल्व करने में कुश्चन सॉल्व करने में सुभे आप आईए बहुत मस्त तरीके से मॉप टेस्ट करेंगे साथ में थेंक यू एड़ा नाइस डे कि सेशन कमेंट बॉक्स में आप लोगों को लिंक दिया हुआ है सेट रिमाइंडर करें